हेलो स्टूडेंस कल हमने पढ़ा था अभी तक हम क्या क्या पढ़ चुक है मैं एक बर से थोड़ा सा स्मरी बता देती हूं आपको अभी तक हमने पढ़ा है जो टॉपिक हमारा चल रहा था उसमें पढ़ना था वर्ल्ड लाइन है ना उसमें हमने वर्ल्ड पॉइंट भी अची हुई है समझ में आ गई जिसको आज हम करने की कोशिश करेंगे ठीक है कल आमने क्या पढ़ा था और परसो अमने क्या पढ़ा था वो दोनों बता देती हूं मैं वर्ल्ड पॉइंट क्या होता है किसी फोर वेक्टर स्पेस में कोई भी पॉइंट है जिसके कोडिनेट चार कोडिनेट से शोग के जाता है तीन पोजिशन कोडिनेट और एक टाइम कोडिनेट के साथ तो उसको हम मिनकोविस्की स्पेस या फोर वेक्टर स्पेस कहते हैं समझ में आ गए बाद यानि कि यहां पे नई चीज क्या है इंक्लूडेशन आफ टाइम कोडिनेट समझ मे समझ में आ गए बाद तो वह आपका स्पेस का उनसा कहलाता है फोर वेक्टर स्पेस उसी को हम विग्यानिक मिनकोविस्की के नाम से मिनकोविस्की स्पेस कहते हैं समझ में आ गई अब दो वर्ल्ड कोईंट के बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या कहलाती है वो कहलाती है उन्हें पड़ा था space time interval space time interval क्या होता है कि लिए दो वर्ड पॉइंट के बीच की distance का वर्ग यानि की square जो होता है वो क्या कहलाता है Space time interval तो हमने देखा था दो स्पे दो फ्रेम ओफ रिफ्रेंस लिये थे हमने s frame of reference और s frame of reference ठीक है s frame of reference में दो पॉइंट लिए थे हमने वर्ड पॉइंट उनके बीच के डिस्टेंस यह थी ठीक है तो यह S फ्रेम का स्पेस टाइम इंटरवल है फिर इसी को उने क्या का था कि अगर S डैश फ्रेम में स्पेस टाइम इंटरवल को बताना पड़ेगा यानि कि उन दो बिंदू जो बिं क्यों आपको इस इस अपेस टाइम इंटरवल इन स्प्रेम शार यह जो है नीचर यह आपका है इस्पेस टाइम इंटरवल है इन एस डैश फ्रेम ठीक है फिर मैंने यह पर लिकाता आपसे अकोर्डिंग तो वोदी first postulate of Einstein STR, उसमें क्या कहते हैं, उसमें ये कहते हैं, कि अगर दो frame of reference, एक दूसरे से नियत गती पर गती शील हैं, तो उन में physics के rule जो है, या बहुतिक या space में जो नियम लागो होते हैं, वो equal होते हैं, तो S' जो है, वो S के respect में constant velocity V से move कर रहा है, तो S' में जो equation 2 है, व time like vector, यानि कि समयवत सदिश क्या होता है, space like vector, यानि कि आकाशवत सदिश क्या होता है, और macro casualty कहां पे काम आती है, समझ में आगे बात आपको, ठीक है, देखें, अब मैं क्या कह रही हूं, कि जो space time interval है, वो तो ठीक है, लेकिन उसमें नहीं बात क्या है, कि space time interval जो है, वो सकता है, कालपनिक भी हो सकता है, और सुन्ने भी हो सकता है, यानि कि इसकी value 0 भी आ सकती है, जीक है, real भी हो सकती है, और imaginary भी हो सकती है, इस basis पर तीन केस बनते है, ठीक है, तीन केसस के बेसी पर बनते है, कि जो delta स स्कुयर है, या space time interval है, मैं स्पेस टायम में लेकर चल रहा स्पेस्टाइम इंटर्वाल या निके डेल्टा स्ट्वाइर कैन बी रियल इमेजिनरी और जीरो ठीक है on the basis of these three conditions three cases are defined three cases are defined as follows क्या क्या cases हैं वो जरा वो देख्या नमबर फर्स्ट इफ डेल्टा एस स्क्वाइर क्या हो greater than zero मैं क्या बोल रहे हूं डेल्टा एस स्क्वाइर greater than zero यानि कि यह जो equation number one है यह क्या हो zero से बड़ी हो ठीक है तो आप कह लिखोगे therefore by equation one c square t2 minus t1 का whole square minus x2 minus x1 का whole square minus y2 minus y1 का whole square minus z2 minus z1 का whole square that must be greater than zero क्योंकि यही value तो डेल्टा एस स्क्वाइर के बराबर थी समझ में आगे बात आपको अब मैं इन तीनों को उधर लेकर के जा रहे हूं 0 के उधर लेकर जा रहे हूं तो यह क्या बन जाएगा c square t2 minus t1 का whole square is greater than x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square plus z2 minus z1 का whole square समझ मारिया इसको मैं क्या लेक सकते हूं क्या मैं इसको ऐसे लिख़ू ऐसे लिख दूँ ऐसा करो आप चलो ऐसे लिख दो c square मैं इसको delta t का square लिख दूँ तो कोई दिक्कत डेल्टा T तो है time interval आपको लेक दिक्कत इसको मैं R2-R1 का whole square लिख सकती हूँ ना मतलब एक तरीका से मैं इसको डेल्टा R square कह दू तो कोई दिक्कत R2-R1 ही तो है ये R2, R1 में तीनों point है X1, Y1, Z1 और X2, Y2, Z2 ठीक है तो उन दो position vectors में से दोनों को minus करोगे तो आप यही तो आएगा समझ में आगे तो मैं इसको delta R square लिख सकती हूँ इसका मतलब क्या है C कितना आगा, C square is greater than delta R square upon delta T square इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि C is greater than delta R by delta T और यह क्या है delta R by delta T, velocity, therefore C is greater than V समझ में आ रहे है, हालनकि delta V है पर है तो velocity, हम इससे क्या निशकर्ष निकालेंगे, इस चीज से क्या निशकर्ष निकालेंगे कि velocity of night is greater than velocity of particle, तो वो तो सही बात है velocity of light तो किसी भी particle की velocity से जाधा होती है इसका मतलब यह कौन सा space कैलाता है, यह वास्त्रिक है ठेक है, वास्त्रिक मैंने काना, कि जो space time interval है वो आपका real भी हो सकता है, imaginary भी हो सकता है, zero भी होता है हम imaginary और zero के आगे देखेंगे, हमने कौन सा देख लिया है, real यानि कि कब space time interval real होगा, real तब होगा, जब velocity of light यहाँ पे देखो न, really तो है, कहीं पर भी, आयोटा की कोई राशी आई, नहीं आई, कुछ भी चीज जीरो हुई, नहीं हुई, तो इसका मतलब कि कौन सा case, real है, वास्तों में ऐसे ही होता है, कि velocity of light, velocity of particle से जादा होती है, ठीक है, तो यह आपका कौन सा case हो गया, unreal वाला, इसको हम क्या बोलते है, ऐसे वाले अंतराल को हम बोलते हैं, समय वत अंतराल, या फिर delta s square is greater than zero, ठीक है, तो आप इसको कैसे कहोगे, एक बर पहले इसको बता दो, this means, velocity of light is greater than, velocity of particle, that is, according to the Einstein's, str, str, Einstein's, यानि कि Einstein के आप एक शिक्ता के विसेष्ट सिद्धानत के अनुरूप है, समझ में आगे बात आपको, तो आप निश्करज क्या निकालोगे, conclusion, conclusion क्या निकलेगा, therefore, if, delta s का whole square is greater than zero, this means, space time interval is real, is, space time interval is real, then, in this condition, in this condition, we can say it as a time-like interval, instead of saying real space time interval, क्या निका मतलब क्या है, कि जो real space time interval है, उसको क्या बोला जाता है, time-like interval, लेकिन उसको real space time interval कहने की जगा पर एक नया नाम दिया गया है, और वो क्या देते हैं, समयवत सदिश, या फिर time-like interval, समझ में आ रहे हैं, इस परग्राफ में मैंने क्या बोला है, कि जब डेल्टा S square is greater than zero, अर्थात दिक्काल अंतराल वास्तिविक हो, तो इस condition में वास्तिविक दिक्काल अंतराल के इस्थान पर उसको क्या बोला जाता है, time-like interval या फिर उसको बोला जाता है, समयवत अंतराल, उसको क्या बोला जाता है, समयवत अंतराल, बार समझ में आ गई, और इस इस्थिति में किनी दो घटनाओं को जोड़ने वाले सदिश को आप क्या नाम दोगे, समयवत सदिश, ठीक है, देर्फोर, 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 जोइनिग तू इंसीडेंट, इन देर्फोर, इन देर्फोर, जोड़ने वाले सदिश को क्या बोला जाता है, टाइम लाइक वेक्टर, या फिर समयवत सदिश, बात समझ में आ गई, तो किसी भी वास्तिविक दिककाल अंतराल को क्या नाम दिया जाता है, उसको बोला जाता है, समयवत अंतराल, और उस अंतराल में दो घटनाओं को जोड़ने वाले सदिश को क्या बोला जाता है, समय समय वत सदिश समझ मैं आगए बात तो समय वत सदिश को आप तब परिभाश्य कर सकते हो जब आपका डिल्टा 250 घेट यह गेड़ सीरो अब हम देखने कि कि जब डिल्टा से स्कुर्या इस इसी कवस्ट टू जीरो होगा तो तो नंबर दो के से आपका इफ डिल्टा s square is equals to 0 यानि कि इसका मतलब क्या है कि space time interval is 0 space time interval is 0 तो इसको 0 होने का मतलब यह है कि c square t2 minus t1 का whole square minus x2 minus x1 का whole square minus y2 minus y1 का whole square minus z2 minus z1 का whole square is equals to 0 हाना यह ही तो मतलब है तो अब इन सारी चीज़ों को अब उधर लेके जाओगे हाना तो c square t2 minus t1 का whole square is equals to x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square plus z2 minus z1 का whole square तो यह क्या बन गया यह बन गया आपका मैं ऐसा लेक्टू c delta t is equals to delta r minus square अगरा हटा दिये और यह r to minus r1 को मैंने delta r लेक्ट दिया पिछले वाले की तरह ही है तो यह सारा बार-बार नहीं करेंगे आपन एक बार समझा दिया पेपर में तो एक ही बार आएगा तो महां तो पूरा ही करना पड़ेगा आपको तो यह आपका क्या बन जाएगा c is equals to v आप इसको नीचे लेके जाओगे delta r by delta t v बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पर c is equals to v यानि कि इस केस में velocity of light जो है वो velocity of particle के एक्वलाग्ट है बास समझ में आरी आपको तो इस इस्तिती में अगर कोई घटना होती है तो उन दो घटनाओं को जोडने वाले सदिश को एक नया नाम दिय जाता है उसको बोला जाता है light like vector या प्रकाशवत सदिश जो कि हमारे heading में नहीं था तो यह जादा important भी नहीं है पूछा भी कम जाता है लेकिन पता होना चाहिए पूछ भी सकते हैं वो कि delta s square अगर 0 हो जाए तो क्या होगा लेकिन basically दो ही पूछे जाता है जब greater than 0 हो या less than 0 तो greater than 0 को तो time like बोलते है ठीक है less than 0 को हम बोलेंगे space like ठीक है वो मैं बताऊंगे आगे लेकिन delta s square अगर 0 होगा तो इसको हम बोलते है light like light like क्यों बोल रहे हैं क्योंकि आपे velocity of particle है वो velocity of light के equal है इसलिए इस इस्तिती में दो बटनाओं को जोडने बले सदिश को क्या बोला जाता है light like vector या फिर प्रकाश वत सदिश ठीक है समझ भागे तो क्या का होगे therefore if delta s square is equal to 0 then velocity of light is equal to velocity of particle in this situation the vector joining to incident is known as light like vector क्या बोलते हैं light like vector या फिर प्रकाश वत सदिश या निकि प्रकाश जैसा सदिश तो आगर delta s square is equal to 0 हो तो उस case में velocity of light velocity of particle के equal होती है तो उसमें दो गटनाओं को जोडने वाले सदिश को क्या नाम दिया जाता है light like vector या फिर प्रकाश वत सदिश अब अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जब delta s square is greater than 0 हो sorry less than 0 less than 0 हो यानि कि कालपनिक दिक्काल अंतराल हो less than आएगा हमारा less than आने की स्थि में हमारा velocity of light है c वो less than आएगी velocity of particle के तो भही ये तो कलपना में हो सकता है कि velocity of light velocity of particle से कम हो जाए या particle की velocity velocity of light से जादा हो जाए तो ये तो कालपनिक इस्थि आजाएगी तो वहां किनी दो गटनाओं को जोडने वाले सदिश को क्या नाम दिया जाएगा उसको बोला जाएगा आकाशवत सदिश या फिर उसको हम बोलेंगे space like vector समझ में आ गई और उसी में हम पढ़ेंगे macro casualty या फिर stool कारणता को तो कलपने उसको खतम कर देंगे फिर हम शुरू करेंगे four vector formulation of position ठीक है? ओके, thank you